नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective centre पर। आज हम लोग पढ़ेंगे हीट ट्रीटमेंट के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है, धातु या एलॉय को गर्म व ठंडा करके उसमें इच्छित गुण उत्पन्न करने की कार्यप्रणाली को ऊष्मा उपचार यानी कि हीट ट्रीटमेंट कहते हैं। धातु या एलॉय को गर्म व ठंडा करके उसमें इच्छित गुण उत्पन्न करने की प्रोसेस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, हीट ट्रीटमेंट। जैसे हम लोग कोई सरफेस है, उस सरफेस को हमें कमज़ोर है तो उसको हम लोग हार्ड कर सकते हैं, नरम कर सकते हैं, लचीला कर सकते हैं। जो भी उसमें ट्रीटमेंट पर है, उसका कोई स्ट्रक्चर बदलना है, B C C C F C C और कुछ भी जो करना रहेगा, फेस सेंटर क्यूबिक कुछ भी करना रहेगा हम लोग कर लेते हैं उसमें उपचार के द्वारा। दूसरा है, हीट ट्रीटमेंट के द्वारा स्टील को मुलायम या कठोर करना, ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करना, आंतरिक प्रतिबल को दूर करना आदि वांछित गुणों को उत्पन्न किया जाता है किसके द्वारा, हीट ट्रीटमेंट के द्वारा। ऊष्मा उपचार निम्न कारकों पर प्रभावित होती है। देखिए, ऊष्मा उपचार जो किया जाता है वह आपका टेम्परेचर, होल्डिंग टाइम और हीटिंग रेट और कूलिंग रेट और फर्नेस एटमॉस्फेयर, इन सबसे क्या होता है, प्रभावित होता है। ऊष्मा उपचार इन सबसे प्रभावित होता है। तापमान चेंज कर देंगे तो अलग स्ट्रक्चर बन जाएगा। होल्डिंग टाइम ज़्यादा समय तक रख देंगे या कम समय तक रखेंगे या जल्दी से ठंडा कर देंगे या जल्दी से गर्म कर देंगे तो अलग-अलग स्ट्रक्चर प्राप्त हो जाता है। हीटिंग रेट वही है, बता दें। कूलिंग रेट अगर किसी को ठंडा जल्दी से कर देंगे या धीरे-धीरे ठंडा कर देंगे या किसी को रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर देंगे तो वो अलग-अलग स्ट्रक्चर बन जाएगा और अलग-अलग ये सब प्रोसेस होता है। और है चूल्हे का वातावरण ठंडा है, गर्म है, कुछ भी है, ये सब इससे पता चलेगा। अनीलिंग क्या होता है, तो देखिए अनीलिंग द्वारा आंतरिक प्रतिबलों को दूर करना, तन्यता बढ़ाना, स्टील को मुलायम करना तथा ग्रेन साइज को सुधारना आदि किया जाता है। तो अनीलिंग के द्वारा क्या क्या किया जाता है, एक तो इंटरनल स्ट्रेस को दूर किया जाता है और क्या होता है आपका टेंसाइल स्ट्रेस को आपको बढ़ाना, टेंसाइल जो होता है टेंसाइल गुण उसको बढ़ाया जाता है और इसकी जो होती है सॉफ्टनेस स्टील की और तथा ग्रेन साइज जो होता है इसमें भी हम लोग सुधार करते हैं अनीलिंग के द्वारा। और है आपका अनीलिंग द्वारा इस्पात को मृदु बनाया जाता है। तो क्वेश्चन पूछता है ऐसे कि इस्पात को कैसे मृदु बनाया जाता है, तो अनीलिंग के द्वारा। अगर आप लोग हीट ट्रीटमेंट पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसको पढ़ने के बाद, थ्योरी मतलब पढ़ने के बाद अगर आप लोग ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना चाहते हैं तो क्या करना है, आपको यूट्यूब पे जाना है और आपको लिखना है कि heat treatment process by objective centre. कोई भी चैप्टर या टॉपिक पढ़ना हो आप उस पर लिख दीजिए, चैप्टर का नाम लिखिए और बाय Objectivecenter लिख दीजिए, आपका वो आ जाएगा। या कोई टॉपिक पढ़ना है उसको लिखिए और बाय Objectivecenter लिख दीजिए, आ जाएगा। और जो नहीं आएगा वो धीरे-धीरे वीडियो बन रहा है, सब आपको मिलता रहेगा समय-समय पे।
दूसरा क्वेश्चन है आपका यहाँ पे देखिए, अनीलिंग के अंतर्गत उच्च कार्बन इस्पात को क्रांतिक तापमान या उससे कम तापमान तक गर्म किया जाता है। जो अनीलिंग होता है उसके अंतर्गत उच्च कार्बन इस्पात को क्रांतिक टेम्परेचर यानी कि क्रिटिकल टेम्परेचर या उससे कम टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है। नेक्स्ट है आपका कि अनीलिंग में निम्न कार्बन इस्पात को क्रिटिकल टेम्परेचर से कुछ ऊपर तक गर्म किया जाता है। जब कार्बन इस्पात के लिए करेंगे तो क्रिटिकल टेम्परेचर से कुछ ऊपर गर्म करेंगे, लेकिन अगर इस्पात के लिए करेंगे तो क्रिटिकल टेम्परेचर तक गर्म करेंगे या उससे ज़्यादा, लेकिन उससे ऊपर नहीं करते हैं। अनीलिंग के अंतर्गत कूलिंग दर बहुत कम होती है, इसलिए इसे भट्टी में ठंडा किया जाता है। अनीलिंग में जो कूलिंग रेट होती है वह आपका कम होता है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, उसे भट्टी में ठंडा करते हैं। दूसरा है आपका कि अनीलिंग द्वारा मशीनन योग्यता यानी कि मशीनेबिलिटी में सुधार किया जाता है अनीलिंग के द्वारा। नेक्स्ट है आपका कि अनीलिंग द्वारा धातुओं के यांत्रिक गुणों में सुधार, तन्यता तथा चिमड़पन में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है आपका कि अनीलिंग द्वारा धातु को आंतरिक प्रतिबलों से मुक्त बनाया जाता है। अनीलिंग के द्वारा धातुओं को आंतरिक प्रतिबलों से क्या बनाया जाता है, मुक्त बनाया जाता है। नेक्स्ट है ऊष्मा उपचार की वह विधि जिसके अंतर्गत इस्पात को कठोर किया जाता है, हार्डनिंग कहलाता है। हार्डनिंग किसे कहते हैं, तो ऊष्मा उपचार की वह विधि जिसके अंतर्गत इस्पात को कठोर किया जाता है यानी कि हार्ड किया जाता है, वह आपका हार्डनिंग कहलाता है। हार्डनिंग प्रोसेस में जल, तेल, लवण जल, कास्टिक सोडा आदि का प्रयोग करते हैं। हार्डनिंग में क्या क्या यूज करते हैं, जल, तेल, लवण जल और कास्टिक सोडा जल इत्यादि यूज करते हैं। और क्या है, हार्डनिंग द्वारा इस्पात को वियर रेजिस्टेंस यानी कि घिसाव प्रतिरोधी तथा अन्य धातुओं को काटने योग्य बनाया जाता है। नेक्स्ट है कि हार्डनिंग कार्बन संघटन की मात्रा यानी कि अमाउंट ऑफ कार्बन कंटेंट और कूलिंग रेट और क्या होता है साइज ऑफ वर्क पीस यानी कि वर्क पीस के साइज आदि बातों पर निर्भर करता है कि हम लोग कठोरिंग मतलब हार्डनिंग कैसे करें। सबके लिए हार्डनिंग करने का अलग अलग तरीका होता है कि उसको कूलिंग रेट कितना रखा जाए, कार्बन कंटेंट यानी कि जो कार्बन की अमाउंट होती है रखने की कंटेंट कितना रखा जाए और वर्क पीस की साइज क्या रखी जाए, इस हिसाब से हम लोग क्या करते हैं उस पर हार्डनिंग करते हैं सब कुछ पता करने के बाद। नेक्स्ट है कि इस्पात की वांछित कठोरता उसके शीतलन दर पर निर्भर करती है। जो इस्पात की वांछित कठोरता होती है उसके शीतलन दर पर निर्भर करती है। नेक्स्ट है कि कठोरित इस्पात की कठोरता तथा भंगुरता को कम करने की ऊष्मोपचार विधि को हम लोग क्या बोलते हैं, टेम्परिंग या पायनीकरण है, इसी को बोलते हैं। कठोरीकृत इस्पात की कठोरता तथा भंगुरता को कम करने की ऊष्मा उपचार विधि टेम्परिंग कहलाती है। टेम्परिंग या पानीकरण द्वारा इस्पात की कठोरता व भंगुरता कम तथा तनन सामर्थ्य बढ़ाए। टेम्परिंग द्वारा क्या हो जाएगा, टेम्परिंग है तो हम लोग क्या करेंगे, टेंसाइल स्ट्रेस जो होगा, तनन सामर्थ्य या टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी वह बढ़ाई जाएगी, लेकिन भंगुरता और कठोरता क्या होगा, घटाया जाता है।
तो ये क्वेश्चन पूछता है अक्सर कि वह कौन सा प्रोसेस है जिनमें तन्य सा, तनन सामर्थ्य यानी कि टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ाई जाती है तथा भंगुरता या कठोरता घटाई जाती है, तो कहलाता है आपका टेम्परिंग। टेम्परिंग में क्या होता है, टेंसाइल सामर्थ्य बढ़ाया जाता है और भंगुरता घटाया जाता है। नेक्स्ट है कि टेम्परिंग द्वारा डक्टिलिटी तथा टफनेस में वृद्धि होता है। डक्टिलिटी मतलब तन्यता तथा चिमड़पन में वृद्धि होता है। नेक्स्ट है कि कठोरी यानी कि हार्डनेस स्टील का मुख्य घटक मार्टेनसाइट होता है। जो हार्डनेस स्टील का जो मुख्य घटक होता है वह मार्टेनसाइट होता है। वह ताप वह टेम्परेचर जिस पर मार्टेनसाइट का विघटन प्रारंभ हो जाता है टेम्परिंग टेम्परेचर कहलाता है। मतलब वह टेम्परेचर जिस पर मार्सेंटाई मार्सन मार्टेनसाइट रहता है उसका टूटना हो टूट जाता है या विखंडित हो जाता है या विघटन हो, होना आरंभ हो जाता है, वह टेम्परेचर आपका कहलाता है टेम्परिंग टेम्परेचर। पानीकरण तापमान में वृद्धि से मार्टेनसाइट के विघटन की दर बढ़ती है। अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पानीकरण प्रोसेस में क्या होता है, मार्टेनसाइट के विघटन की दर जल्दी जल्दी से बढ़ने लगती है। अब है आपका नॉर्मलाइजिंग। नॉर्मलाइजिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो नॉर्मलाइजिंग के द्वारा इस्पात के रेशे को सुधारने यानी कि रिफाइन रिफाइनमेंट, आंतरिक प्रतिबलों को कम करने तथा कुछ भौतिक गुणों को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। जो नॉर्मलाइजिंग किया जाता है इस्पात के रेशों को सुधारने के लिए किया जाता है, आंतरिक प्रतिबल को दूर करने के लिए तथा कुछ भौतिक गुणों को प्राप्त करने के लिए यानी कि वांछित गुण पाने के लिए हम लोग नॉर्मलाइजिंग करते हैं। normalizing process में इस्पात को उसके क्रांतिक तापमान यानी कि क्रिटिकल टेम्परेचर से हम लोग 40 से 50 डिग्री सेल्सियस तक अधिक गर्म करते हैं। नेक्स्ट है कि नॉर्मलाइजिंग का मुख्य उद्देश्य रेशों के साइज में सुधार करना है, यानी कि ग्रेन साइज में उसके जो रहता है सुधार करना है। नेक्स्ट है कि नॉर्मलाइजिंग द्वारा इस्पात खंडों तथा ढलजों यानी कास्टिंग के आंतरिक प्रतिबल दूर करते हैं तथा कणों की साइज में सुधार करते हैं। तो पूछता है कि इंटरनल स्ट्रेस किसके दूर करते हैं, तो नॉर्मलाइजिंग के द्वारा, और कणों के साइज में सुधार किया जाता है तो नॉर्मलाइजिंग के द्वारा। नेक्स्ट है इस्पात की सतह को कठोर बनाने की प्रक्रिया को पृष्ठ कठोरीकरण या केस हार्डनिंग कहते हैं। इस्पात की सतह अगर कोई है सिर्फ और सिर्फ उसके अगर सरफेस को हम लोगों को कठोर बनाना है तो वह केस हार्डनिंग कहलाएगा या सरफेस हार्डनिंग कहलाता है। इसी को बोलते हैं सरफेस हार्डनिंग या केस हार्डनिंग। नेक्स्ट है कि पृष्ठ कठोरीकरण के अंतर्गत इस्पात की सतह पर कार्बन, नाइट्रोजन आदि का डिफ्यूजन यानी कि विसरण उच्च तापमान पर करके उसे संतृप्त करते हैं। नेक्स्ट है कि निम्न कार्बन इस्पात की सतह पर कार्बन का विसरण पर कठोरता प्रदान करना कार्बनीकरण कहलाता है। निम्न कार्बन इस्पात की सतह पर कार्बन का विसरण करना कठोरीकरण, कठोरता करना कार्बुरीकरण कहलाता है या कार्बोराइजिंग उसी को बोलते हैं।
जब कठोर किए जाने वाले अवयव को ठोस कार्बन पाउडर के साथ गर्म किया जाता है तो उसे हम लोग पैक कार्बोराइजिंग बोलते हैं। तो पैक कार्बोराइजिंग किसे कहते हैं? तो जब कठोर किए जाने वाले अवयव को ठोस कार्बन पाउडर के साथ गर्म करते हैं तो हमारा पैक कार्बोराइजिंग कहलाता है। अब नेक्स्ट है कि जब कठोर किए जाने वाले अवयव को कार्बन कार्बनमय जैसे मेथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आदि की फ्लेम में गर्म किया जाता है तो उसे हम लोग गैस कार्बोराइजिंग कहते हैं। गैस कार्बोराइजिंग में क्या होता है कि मेथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन की फ्लेम को हम लोग यूज करते हैं और उसी की सहायता से हम लोग गर्म करते हैं, तब ये हमारा कहलाएगा गैस कार्बोराइजिंग। नाइट्राइडिंग क्या है तो देख लीजिए। तो नाइट्राइडिंग में इस्पात को अमोनिया गैस के वातावरण में गर्म किया जाएगा। नाइट्रोजन रहेगा, यूज रहेगा अमोनिया, तो वह नाइट्राइडिंग कहलाएगा। और नाइट्रोजन अल्फा लोहा से मिलकर संतृप्त अवस्था में नाइट्राइड बनाता है। नेक्स्ट है कि नाइट्राइडिंग द्वारा तैयार सतह की कठोरता 9 से 1100 ब्रिनेल नंबर तक होती है। जो नाइट्राइडिंग द्वारा तैयार किए गए सरफेस की जो हार्डनेस होती है वह 900 से 1100 ब्रिनेल नंबर तक होती है। नाइट्राइडिंग क्रिया के लिए द्रुत शीतलन यानी कि क्विंचिंग जो होती है की आवश्यकता नहीं होती है। तो हम लोग नाइट्राइडिंग प्रोसेस अगर कर रहे हैं तो उसके लिए हम लोग हम लोगों को क्विंचिंग प्रोसेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नाइट्राइडिंग क्रिया का उपयोग मुख्यतः निम्न कार्बन इस्पात या मिश्र धातु के इस्पात के लिए किया जाता है। किन किन के लिए किया जाता है नाइट्राइडिंग प्रोसेस? निम्न कार्बन इस्पात यानी कि लो कार्बन स्टील और मिश्र धातु इस्पात के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है कि नाइट्राइडिंग क्रिया द्वारा तैयार सतह की कठोरता कार्बोरीकरण द्वारा तैयार सतह की कठोरता से उच्च होती है। नेक्स्ट है कि नाइट्राइडिंग क्रिया के पश्चात किसी ऊष्मा उपचार की आवश्यकता नहीं होती है। यही बोल रहा है ना कि नाइट्राइडिंग प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस होता है कि नाइट्राइडिंग प्रोसेस करने के बाद उसे किसी भी प्रकार के ऊष्मा उपचार की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और ये भी आप जान लीजिए कि नाइट्राइडिंग क्रिया कार्बोरीकरण की अपेक्षा महंगा होता है। कौन महंगा होता है? नाइट्राइडिंग महंगा होता है क्योंकि इसमें अमोनिया यूज होता है। नेक्स्ट है कि नाइट्राइडिंग क्रिया में अपेक्षाकृत अधिक समय भी लगता है, इसलिए ये भी और महंगा हो जाता है कि ज़्यादा समय लगता है। नेक्स्ट है कि साइनाइडीकरण में इस्पात की सतह को कार्बन तथा नाइट्रोजन दोनों के डिफ्यूजन द्वारा संतृप्त किया जाता है। साइनाइडीकरण में क्या होता है? साइनाइडिजेशन, साइनाइडीकरण में इस्पात की सतह को कार्बन तथा नाइट्रोजन दोनों को विसरण द्वारा संतृप्त किया जाता है। नेक्स्ट है कि साइनाइडीकरण प्रक्रिया द्वारा तैयार सतह की कठोरता कार्बनीकरण की अपेक्षा अधिक तथा नाइट्राइडिंग की अपेक्षा कम कठोर होती है। नेक्स्ट है कि साइनाइडीकरण क्रिया कार्बनीकरण की अपेक्षा महंगा तथा नाइट्राइडिंग की अपेक्षा सस्ता होता है। साइनाइडीकरण क्या होता है? कार्बनीकरण की अपेक्षा महंगा और नाइट्राइडिंग की अपेक्षा सस्ता होता है। यानी सबसे महंगा कौन हो गया आपका? नाइट्राइडिंग महंगा होता है।
नेक्स्ट है कि फ्लेम हार्डनिंग में ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम हम लोग यूज करते हैं और लगभग क्रांतिक तापमान तक गर्म करके जल फुहार द्वारा ठंडा करते हैं। तो फ्लेम हार्डनिंग में क्या होता है, हम लोग ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम यूज करते हैं और क्या करते हैं कि क्रांतिक तापमान तक गर्म करके उसे जल की फुहार द्वारा ठंडा करते हैं। नेक्स्ट है कि फ्लेम हार्डनिंग बड़े कारखंडों के लिए उपयुक्त होता है, छोटे कारखंडों के लिए नहीं। और है ज्वाला कठोरीकरण यानी कि फ्लेम हार्डनिंग में कठोरीकृत पृष्ठ की गहराई ज्वाला के तापमान तथा शीतलन दर पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है इस्पात की केवल बाहरी सतह को हार्ड करने के लिए सरफेस हार्डनिंग या केस हार्डनिंग विधि यूज किया जाता है। अगर इस्पात के केवल सिर्फ और सिर्फ बाहरी सरफेस को अगर हार्ड या टेम्पर करना है तो उसके लिए हम लोग केस हार्डनिंग विधि का यूज करते हैं या सरफेस हार्डनिंग इसी को बोलते हैं। नेक्स्ट है कि इस्पात के कठोरीकरण यानी कि स्टील की हार्डनिंग के दौरान इस्पात की अकस्मात ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट है कि नॉर्मलाइजिंग का मुख्य उद्देश्य असमान स्ट्रक्चर का रिफाइन करना है। नेक्स्ट है कि नाजुक अवयव यानी कि डेलिकेट पार्ट को तेल में शीतलन यानी कि क्विंचिंग किया जाता है, जिससे उससे क्रैक उपजने की संभावना को दूर किया जा सके। तो अगर क्रैक उत्पन्न होने की संभावना है तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, तेल में शीतल शीतलन यानी कि क्विंचिंग करेंगे तो उससे क्या होगा, हमारा क्रैक नहीं आएगा। और क्रोमियम एलॉय स्टील की सतह कठोरीकरण विधि में अमोनिया गैस का यूज करते हैं। टूल स्टील की टेम्परिंग में टफनेस में सुधार आता है परंतु भंगुरता कम होती है। टूल स्टील की टेम्परिंग में टफनेस में सुधार आता है और ब्रिटलनेस कम होती है। कि हम आपको बताया था कि टेम्परिंग में क्या होता है, टफनेस में यानी सुधार आता है, यानी कि तन्यता में सुधार आता है और आपका क्या होता है, भंगुरता में कमी आती है। नेक्स्ट है आपका कि भंगुरता कम करने या स्ट्रक्चर को रिफाइन करने के लिए हम लोग normalizing process यूज करते हैं। नेक्स्ट है आपका कि कार्बोराइजिंग क्रिया 900 से 950 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर के मध्य करते हैं और यूटेक्टॉइड स्टील का उच्च तथा निम्न क्रांतिक तापमान एक समान होता है। नेक्स्ट है कि कुछ अवधि के लिए इस्पात को निश्चित तापमान पर लगातार गर्म करने के समय को सोकिंग पीरियड कहते हैं। नेक्स्ट है कि इस्पात की हार्डनेस कार्बन की प्रतिशत मात्रा तापमान जिस पर इसे गर्म किया जाता है तथा ठंडा करने की दर पर निर्भर करता है। तो इस्पात की जो हार्डनेस होती है कार्बन की प्रतिशत परसेंटेज और तापमान जिस पर इसे गर्म किया जाता है तथा ठंडा करने की दर, इन सब पर निर्भर करती है स्टील की हार्डनेस। नेक्स्ट है कि लोहे के साथ कार्बन के रासायनिक मिश्रण को सीमेंटाइट कहते हैं।
तो लोहे के साथ अगर हम लोग कार्बन का रासायनिक मिश्रण को हम लोग क्या बोलते हैं, सीमेंटाइट। फेराइट और सीमेंटाइट दोनों मिलकर क्या करते हैं कि इस्पात में लेमिनेटेड स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम लोग परलाइट कहते हैं। तो ये अक्सर पूछता है कि परलाइट किसका मिश्रण होता है, तो परलाइट या कैसे बनता है, तो परलाइट जो बनता है या फेराइट और सीमेंटाइट ये दोनों मिलकर हमारा परलाइट बनाते हैं, या कोई लोग इसे पियरलाइट भी बोलते हैं या कोई परलाइट बोलते हैं। नाइट्राइडिंग में अमोनिया गैस का यूज किया जाता है जो कि हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है कि क्विंचिंग स्ट्रेस को दूर करने के लिए यानी कि क्विंचिंग प्रतिबलों को दूर करने के लिए हार्ड किए गए इस्पात को दोबारा हम लोग क्या करते हैं, 200 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर तक हम लोग गर्म करते हैं। नेक्स्ट है कि इंडक्शन हार्डनिंग में इस्पात पर स्केल यानी कि पपड़ी नहीं बनता है। इंडक्शन हार्डनिंग में इस्पात पर पपड़ी नहीं बनता है। नेक्स्ट है कि ज्वाला कठोरीकरण यानी कि फ्लेम हार्डनिंग 0.35% से 0.7% तक कार्बन इस्पात के लिए उपयुक्त होती है। फ्लेम हार्डनिंग कितना होता है, जो फ्लेम हार्डनिंग जिस उस पर करते हैं जिसमें कार्बन के परसेंटेज कितना हो, 0.35 से 0.7% तक अगर उसमें कार्बन है तो उसमें हम लोग फ्लेम हार्डनिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि हाई स्पीड स्टील को हार्डनिंग तापमान पर गर्म करने से पहले पूर्व तापन यानी कि प्री हीटिंग किया जाता है, जिससे क्रैकों की संभावना को कम किया जा सके। तो प्री हम लोग क्या करते हैं कि क्रैकों की संभावना को कम करने के लिए हाई स्पीड स्टील को हार्डनिंग तापमान पर गर्म करने से पहले हम लोग क्या कर देते हैं, प्री हीटिंग कर देते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए। अगर आप लोग क्या इसका ऑब्जेक्टिव देखना चाहते हैं तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च करिए और उस पर लिखिए कि heat treatment process by objective centre, आपको हिंदी में भी मिल जाएगा, इंग्लिश में भी मिल जाएगा वीडियो, तो आप लोग जाके देख सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया लोग वीडियो को शेयर कर दें। आप लोग शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए, हमारा सपोर्ट करिए। व्यूज हमें भी मिलेगा तभी हमारा हिम्मत करता है, लाइक मिलता है, हम थोड़ा एनर्जी मिलती है व्यूज आने पे। अब क्या है कि लगभग 5000 से ऊपर लोग हो गए हैं, लेकिन व्यूज दिन भर में वही आता है 100 150, तो इससे हिम्मत हम नहीं करता कि वीडियो बनाने का। तो आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट करिए तो हमें भी थोड़ा इच्छा करेगा वीडियो बनाने का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप लोग शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, सपोर्ट करिए।